हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले पोस्ट कोड 817 वालों को मुबारकबाद। जल्द ही आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अब काफ़ी कैंडिडेट अपने सिलेक्शन के लिए चिंतित होंगे कि कट ऑफ क्या रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, कैंडिडेट के रिस्पॉन्सेस के आधार पर हमने एक कट ऑफ रेडी किया है। इस कट ऑफ में एक नंबर ऊपर या नीचे हो सकता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसमें हम सभी कैटेगरीज का क्या कट ऑफ रहने वाला है उसके बारे में बताएंगे। तो सबसे पहले इस पोस्ट कोड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको दे देती हूँ जो बहुत ज़रूरी है। इस पोस्ट कोड में 1867 वैकेंसीज हैं फ्रेंड्स, जिसमें से जो जनरल अनरिजर्व वैकेंसी है वो 700 है, ओबीसी अनरिजर्व वैकेंसी 304 है, एससी अनरिजर्व वैकेंसी 353 है, एसटी अनरिजर्व वैकेंसी जो है वो 70 है और जो ईडब्ल्यूएस की वैकेंसीज है वो 261 है, ओबीसी बीपीएल की वैकेंसी जो है वो 62 है, एससी बीपीएल की वैकेंसी 54 है, एसटी बीपीएल की वैकेंसी 18 है और जनरल डब्ल्यूएफएफ की वैकेंसी 24 है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं फाइनल कट ऑफ की, जो इस तरह इस पोस्ट के लिए मैंने रेडी की है। जनरल अनरिजर्व की फाइनल कट ऑफ जो हो सकती है वो 50 नंबर तक हो सकती है। ओबीसी अनरिजर्व का फाइनल कट ऑफ 47 नंबर तक हो सकता है। एससी अनरिजर्व का फाइनल कट ऑफ 46 नंबर तक हो सकता है और एसटी अनरिजर्व का फाइनल कट ऑफ 44 नंबर तक हो सकता है। ईडब्ल्यूएस का जो फाइनल कट ऑफ हो सकता है वो 47 नंबर तक हो सकता है। ओबीसी बीपीएल का फाइनल कट ऑफ 45 नंबर तक हो सकता है। अब नेक्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं। तो नेक्स्ट कैटेगरी है एससी बीपीएल, इसका फाइनल कट ऑफ 44 नंबर तक हो सकता है दोस्तों। एसटी बीपीएल का फाइनल कट ऑफ 42 नंबर तक रह सकता है दोस्तों और जनरल डब्ल्यूएफएफ का फाइनल कट ऑफ 41 नंबर रह सकता है दोस्तों। तो अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, आपका स्कोर क्या है और आपके अकॉर्डिंग कट ऑफ कितना रह सकता है ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं।